ओम जय श्री हरि विष्णु। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, Purnima तिथि और गुरुवार का दिन ये अपने आप में एक बहुत ही दुर्लभ और बहुत ही शुभ संयोग है। तो ऐसे में आज के दिन अगर हम कोई भी उपाय करते हैं, कोई भी पूजा पाठ करते हैं या कोई भी विशेष मनोकामना के निमित्त हम कोई छोटा सा भी कार्य करते हैं तो निश्चित ही हमारी मनोकामना पूर्ण होती है। तो आज की वीडियो में मैं आपसे कुछ ऐसे ही बहुत छोटे छोटे और बहुत ही सरल उपाय शेयर करने वाली हूँ। किसी भी प्रकार की आपकी मनोकामना हो, चाहे धन प्राप्ति की कामना हो, संतान प्राप्ति की कामना हो, विवाह की मनोकामना हो या नौकरी में व्यापार में सफलता पाना चाहते हो, शिक्षा में सफलता पाना चाहते हो, तो आज का दिन आपके लिए सर्वोत्तम दिन है। घर में बहुत अधिक कलह क्लेश रहता है या फिर घर में बरकत नहीं रहती है, दाम्पत्य जीवन में काफ़ी परेशानियां बनी हुई हैं, लड़ाई झगड़े होते हैं पति पत्नी के बीच में या परिवार में बहुत अधिक कलह क्लेश रहता है, तो भी अगर आज के दिन इन छोटे छोटे उपायों को आप करते हैं तो निश्चित ही आपकी मनोकामना पूर्ण होती है, घर से परिवार से परेशानियां दूर होती हैं। घर में मांगलिक कार्य रुका हुआ है, जैसे कि बच्चे विवाह के योग्य हो गए हैं लेकिन अभी तक उनका विवाह नहीं हो पा रहा है, घर में काफ़ी समय से संतति की किलकारी नहीं गूंज रही है, संतान प्राप्ति की प्रबल इच्छा है लेकिन सारे उपाय करके देख लिए कोई भी फायदा नहीं हो रहा, तो आज का दिन आपके लिए सर्वोत्तम दिन है। आज अगर आप एक छोटा सा भी उपाय करते हैं, श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा करते हैं, उनसे अपने मन की कामना कहते हैं, तो निश्चित ही आपकी मनोकामना पूर्ण होती है। तो Purnima तिथि जो कि मन की कामनाओं को पूर्ण करने वाली तिथि होती है और इसके साथ ही बृहस्पतिवार का दिन जो कि समस्त प्रकार के सुखों को प्राप्त कराने वाला दिन होता है, इन दो दिनों का ये जो अद्भुत संयोग आपको प्राप्त हो रहा है, इस शुभ संयोग में आप कौन सा उपाय करेंगे जिससे कि आपके जीवन की हर समस्या का समाधान हो जाए और हर प्रकार की आपकी इच्छा पूर्ण हो जाए, बहुत शीघ्र पूर्ण हो जाए। इसके लिए आज विशेष क्या करना चाहिए, ये संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक भी ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। ये एकमात्र जरिया है जिनसे मुझे पता चलता है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है और आपके लिए ये वीडियो उपयोगी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक तो ज़रूर ही किया करें। इसके साथ ही कमेंट बॉक्स में माता रानी के नाम का जयकारा भी ज़रूर लगाएं। और अगर आपका कोई भी प्रश्न है, कोई भी सुझाव है या कोई भी विशेष वीडियो देखना चाहते हैं तो इसके लिए भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। बात करते हैं सबसे पहले Purnima तिथि के शुभ मुहूर्त के बारे में। तो चैत्र मास की Purnima तिथि प्रारंभ हो रही है पाँच अप्रैल को सुबह नौ बजकर उन्नीस मिनट पर और समाप्त होगी छह अप्रैल को सुबह दस बजकर चार मिनट पर। तो दोनों ही दिन की Purnima है। आप पाँच अप्रैल को व्रत धारण कर सकते हैं Purnima का और स्नान दान की पूर्णिमा 6 अप्रैल 2023 यानी कि गुरुवार के दिन होगी। तो जो भक्त वैशाख मास का स्नान करना चाहते हैं, 6 अप्रैल से गुरुवार से वैशाख स्नान प्रारंभ होगा। तो जो भक्त वैशाख मास का स्नान करेंगे वो तो पूरे महीने ब्रह्म मुहूर्त में उठकर ही स्नान करते हैं, लेकिन अगर आप पूरे वैशाख मास का स्नान नहीं भी कर पाते हैं तब भी कुछ पवित्र दिन जो होते हैं उन दिनों में आपको सुबह जल्दी उठकर यानी कि ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करना चाहिए। तो आज पूर्णिमा है, वैशाख मास के पहले दिन का स्नान है, तो मान लीजिए कि अगर आप पूरे महीने वैशाख स्नान नहीं भी कर पा रहे हैं तब भी प्रयास कीजिए कि आज पूर्णिमा तिथि पर प्रातःकाल यानी कि ब्रह्म मुहूर्त में उठकर आप स्नान कर पाएं। और हाँ, जब आप स्नान करते हैं तो स्नान के जल में आपको गंगा जल मिलाना है। पहले पात्र में आपको गंगा जल ही डालना है, फिर उसके बाद शुद्ध जल से भर दीजिए, थोड़े से काले तिल डाल दीजिए। और जैसे कि आज गुरुवारी पूर्णिमा है तो आज के दिन आपको थोड़ा सा हल्दी भी जल में ज़रूर डालना चाहिए स्नान से पहले, और उसी जल से आपको स्नान करना है। और हाँ, स्नान करते समय गंगा इत्यादि जितनी भी पवित्र नदियां हैं उन सभी के नाम का स्मरण करते हुए, मन में ध्यान करते हुए स्नान करने से पवित्र नदियों में स्नान के समान ही पुण्यफल भी प्राप्त होता है। और इसके साथ ही ऐसा कहा जाता है कि जब हम स्नान करते हुए किसी भी पवित्र नदी के नाम का उच्चारण करते हैं, मन में ध्यान करते हैं, तो समस्त प्रकार के पाप कर्मों से मुक्ति मिल जाती है। तो पवित्र नदियों का नाम स्मरण करते हुए ही हमें स्नान करना चाहिए। उसके बाद साफ स्वच्छ वस्त्र धारण कर लीजिए। और वैशाख मास का नियम है कि आप सुबह उठकर सबसे पहले भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करें। अब जैसे कि बहुत से भक्तों के प्रश्न आते हैं कि सूर्यदेव तो दिखाई ही नहीं देते उस वक्त, फिर हम क्या करें? तो देखिए, वैसे तो आप बिना सूर्यदेव को देखे भी सिर्फ उनका ध्यान करके भी और जल दे सकते हैं, लेकिन मान लीजिए कि आप सूर्यदेव को देखकर जल देना चाहते हैं और जो कि अच्छा भी माना जाता है, जैसे कि सूर्यदेव की जो पहली किरण हमारे शरीर पर पड़ती है तो हमारे सभी प्रकार के रोगों से मुक्ति मिल जाती है, आरोग्य की प्राप्ति होती है, आयु में वृद्धि होती है, यश मान सम्मान की प्राप्ति होती है सूर्यदेव की किरणें अगर हमारे ऊपर पड़ती हैं तो। तो सूर्यदेव को देखकर जल देना अत्यंत श्रेष्ठ होता है। ऐसे में अगर आप सुबह स्नान कर लेते हैं सूर्योदय से पहले, तो सबसे पहले आप अपने घर के मंदिर में भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा कर लीजिए, जो भी आप मंत्र जप इत्यादि करना चाहते हैं वो कर लीजिए, तुलसी की पूजा कर लीजिए। जब तक सूर्योदय हो जाएगा तो सूर्यदेव को देखकर आप उन्हें जल दे सकते हैं। और हाँ, जब आप सूर्यदेव को जल देते हैं तब भी आपको तांबे के पात्र में थोड़ा सा गंगा जल लेना है, शुद्ध जल से उसे भर दीजिए, उसमें थोड़ी सी हल्दी डालकर, मतलब चुटकी भर हल्दी डाल दीजिए, रोली डाल दीजिए, अक्षत डाल दीजिए और अगर आपके पास उपलब्ध हो तो लाल या पीले पुष्प डाल सकते हैं। फिर भगवान सूर्यदेव को जल दे दीजिए। जल देते समय भगवान सूर्यदेव के मंत्रों का जप कीजिए, ओम सूर्याय नमः या फिर ओम घृणी सूर्याय नमः, ओम आदित्याय नमः, ओम भास्कराय नमः, जो भी आपको भगवान सूर्यदेव के नाम याद हो उन सभी नामों का स्मरण करते हुए आप सूर्यदेव को जल दे सकते हैं। चाहे तो गायत्री मंत्र से भी भगवान सूर्यदेव को जल दे सकते हैं। वैशाख मास में अगर आप गायत्री का स्मरण करते हैं, गायत्री मंत्रों का जप करते हैं, तो इससे आपके समस्त प्रकार की मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं।
और हाँ, जैसे कि बहुत से भक्तों के प्रश्न आते हैं कि क्या महिलाएं गायत्री मंत्र का जप कर सकती हैं। देखिए, गायत्री मंत्र का जप उच्चारण कोई भी कर सकता है। हाँ, एक विशेष प्रकार का अनुष्ठान होता है जिसमें कि 24 लाख की संख्या में गायत्री का अनुष्ठान किया जाता है। वो अनुष्ठान महिलाओं को नहीं करना चाहिए। नॉर्मली जो हम 11 बार 21 बार गायत्री मंत्र का जप करते हैं वो बिल्कुल कर सकते हैं, इसमें कहीं कोई संशय नहीं है। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। इस मंत्र का जप कोई भी कर सकता है, बच्चे भी कर सकते हैं, बड़े भी कर सकते हैं, स्त्रियां पुरुष कोई भी कर सकता है। बस विशेष अनुष्ठान महिलाओं के लिए शास्त्रों में वर्जित माना गया है, तो वो मत कीजिए। बाकी आप 11 बार 21 बार तो गायत्री पढ़ ही सकते हैं, इसमें कोई संशय नहीं है। तो स्नान के जल में भी आपको हल्दी मिलाना है, भगवान सूर्यदेव को जल देते समय भी आपको हल्दी डालना है जल में, और तुलसी में भी जब आप जल अर्पित करेंगे तो उसमें भी आपको थोड़ी सी हल्दी तुलसी की जड़ में जरूर डालना है। और हाँ, आज देव वृक्षों को अगर हम दूध से सींचते हैं तो ऐसा कहा जाता है कि माँ लक्ष्मी साक्षात रूप से हमारे घर में वास करती हैं। तो इसके लिए जो भी देव वृक्ष आपके घर के आसपास हो, चाहे पीपल का वृक्ष हो, तुलसी का पौधा हो, या फिर केले का पौधा या केले का वृक्ष अगर आपके घर के आसपास हो, बिल्व वृक्ष हो, आंवले का वृक्ष हो, तो ऐसे सभी देव वृक्षों की जड़ में आपको थोड़ा सा कच्चा दूध अर्पित करना है और थोड़ी सी हल्दी भी जरूर अर्पित करनी है। तो जल या दूध अर्पित करने के बाद थोड़ी सी हल्दी अर्पित कर दीजिए। आप चाहें तो पाउडर हल्दी भी अर्पित कर सकते हैं, या अगर आपके पास पाउडर हल्दी ना हो तो ऐसे में आप साबुत हल्दी का भी प्रयोग कर सकते हैं। और हाँ, अगर आपकी कोई भी विशेष मनोकामना हो जो काफ़ी समय से अधूरी है, बहुत प्रयास करने के बाद भी पूर्ण नहीं हो पा रही है, तो ऐसे में अगर आपके घर के आसपास कोई भी देव वृक्ष हो, जैसे कि अगर आपके घर के आसपास पीपल का वृक्ष हो या फिर बिल्व वृक्ष हो या घर में तुलसी का पौधा लगा हो, तब भी आप ये उपाय कर सकते हैं। जैसे कि विधि विधान से आप देव वृक्ष का पूजन कर लीजिए। जो भी पौधा आपके पास है या वृक्ष आपके घर के आसपास है, उस पौधे का वृक्ष का पूजन कर लीजिए पहले, जैसे कि धूप, दीप, अक्षत पुष्प, ये सभी चीजें अर्पित करके जल इत्यादि अर्पित करने के बाद अपने हाथ में एक साबुत हल्दी ले लीजिए और हल्दी अपने हाथ में रखे हुए ही मन की कामना कीजिए। जो भी आपकी मनोकामना हो, कोई भी एक मनोकामना रखिए, किसी भी एक मनोकामना के लिए आप ये उपाय कर सकते हैं। तो अपने मन की कामना करते हुए हल्दी अपने हाथ में रखनी है। 5 बार 11 बार अपने मन की कामना बोल दीजिए। उसके बाद ये हल्दी उस पौधे के या वृक्ष की जड़ में दबा दीजिए और उसके बाद श्री हरि विष्णु का अपने मन में ध्यान करते हुए 11 बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का उच्चारण करके और श्री हरि विष्णु से प्रार्थना कीजिए कि आपकी मनोकामना जल्दी ही पूर्ण हो जाए और जाने अनजाने किसी भी प्रकार की भूल चूक आपसे हुई हो तो उसके लिए भगवान श्री हरि विष्णु से क्षमा प्रार्थना कर लीजिए। ये उपाय आज के दिन अगर आप करते हैं तो निश्चित ही आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। अब मान लीजिए कि आज आप ये उपाय नहीं कर पाते हैं, तब क्या करें? तब आप किसी भी शुक्ल पक्ष के गुरुवार के दिन ये उपाय कर सकते हैं या फिर आप किसी भी पूर्णिमा के दिन ये उपाय कर सकते हैं। और अब बात करें अगले उपाय के बारे में तो देखिए, घर के मुख्य द्वार पर आज के दिन, मतलब गुरुवारी पूर्णिमा है आज, आज के दिन घर के मुख्य द्वार पर स्वास्तिक जरूर बनेगा। किस चीज़ से बनेगा? हल्दी से बनेगा। हल्दी में थोड़ा सा गंगा जल या शुद्ध जल मिला लीजिए, गुलाब जल चाहे तो मिला सकते हैं। और इसी से घर के मुख्य द्वार के दोनों तरफ आपको स्वास्तिक बनाना है। जो दीवार होती है मुख्य द्वार के दोनों तरफ दीवार पर बनाना है, याद रखिए जमीन पर नहीं बनाना है, आपको दीवार पर बनाना है। और हाँ, स्वास्तिक बनाने के बाद धूप दीप अर्पित करके स्वास्तिक का पूजन भी करना है, क्योंकि देखिए स्वास्तिक कोई छोटी चीज नहीं होती है। स्वास्तिक को शास्त्रों में भगवान गणेश का लेख्य प्रतिमा माना गया है। मतलब अगर आप भगवान गणेश की मूर्ति नहीं है आपके घर में तो स्वास्तिक बनाकर भगवान गणेश का स्वरूप मानकर उसकी पूजा कर सकते हैं। भगवान गणेश का ही स्वरूप स्वास्तिक को माना गया है। तो अपने घर के मुख्य द्वार के दोनों तरफ अगर आप स्वास्तिक बनाते हैं तो ये समझ लीजिए कि भगवान गणेश जी स्वयं आपके घर की रक्षा करते हैं। किसी भी प्रकार का अगर मांगलिक कार्य आपके घर में रुका हुआ है, बहुत समय से आपके घर में संतान की प्राप्ति नहीं हो रही है या फिर विवाह नहीं हो पा रहा है, या हर प्रकार के शुभ कार्यों में विघ्न बाधाएं आती हैं, घर में कलह क्लेश बना रहता है, आर्थिक तंगी बनी रहती है, दाम्पत्य जीवन में परेशानियां बनी रहती हैं, मतलब तमाम तरह की परेशानियों से भी अगर आप घिरे हुए हों और हर गुरुवार के दिन घर के मुख्य द्वार पर दोनों तरफ अगर आप स्वास्तिक बनाना प्रारंभ कर लें, नियम बना लें इस चीज़ का, तो विश्वास कीजिए आपके जीवन की बड़ी से बड़ी समस्या का समाधान मात्र इस छोटे से एक उपाय से हो जाएगा। और ये उपाय मैं कई बार वीडियो में बता भी चुकी हूँ, बहुत से लोग इस उपाय को कर भी रहे होंगे। अगर आप अभी तक नहीं कर रहे हैं तो आज से ही प्रारंभ कर दीजिए। बात करें अगले उपाय के बारे में। घर के मुख्य द्वार पर आज आपको दीप जरूर प्रज्वलित करना है। जो भी दीपक आज घर के मुख्य द्वार पर आप प्रज्वलित करेंगे या घर के ईशान कोण में प्रज्वलित करेंगे, तुलसी के पास प्रज्वलित करेंगे या कहीं भी जो आप दीपदान आज के दिन करते हैं, सभी दीपक में थोड़ी थोड़ी हल्दी जरूर डालनी है। हल्दी पाउडर एक एक चुटकी हर दीपक में डालकर ही आप प्रज्वलित करेंगे। और हाँ, आज के दिन अधिक से अधिक दीपदान करने का प्रयास कीजिए। चाहे घर के आसपास कोई मंदिर हो वहाँ भी दीपदान कीजिए, घर के आसपास कोई भी देव वृक्ष हो तो वहाँ पर आप दीपदान कीजिए। घर में अगर आपने आंवले के पौधे लगा रखे हैं, बेल के पौधे लगा रखे हैं, तुलसी का पौधा लगा रखा है, सबके पास आप दीपदान कर सकते हैं। आज जितने अधिक दीपक आप प्रज्वलित करेंगे उतना ही अधिक आपके जीवन में प्रकाश होगा। दीपक का कार्य यही होता है कि आपके जीवन से अंधेरे को दूर करना। हम जितनी जगह रोशनी करते हैं उतना ही हमारे जीवन में प्रकाश फैलता है और हमारे जीवन से अंधेरे दूर होते हैं। इसलिए दीपदान का शास्त्रों में बहुत अधिक महत्व बताया गया है। तो आज का दिन बहुत श्रेष्ठ है, पूर्णिमा तिथि है, देवताओं की तिथि है। प्रयास कीजिए कि अधिक से अधिक स्थानों पर आज आप दीपदान कर पाएं। और दीपक प्रज्वलित करने के बाद जैसा मैंने आपको बताया थोड़ी सी हल्दी जरूर डालिए। अगला उपाय आपको क्या करना है, देखिए आज इतना शुभ दिन है तो ऐसे में 33 कोटि देवी देवताओं का आशीर्वाद अगर आप पाना चाहते हैं तो गाय को आपको रोटी जरूर खिलाना है। तो आप रोटी बना लीजिए, दो रोटियां आपको लेनी है, दोनों में आपको शुद्ध घी लगाना है और उस रोटी में आपको थोड़ा सा गुड़ रखना है, थोड़ी सी हल्दी डालनी है। अगर आपके पास भीगी हुई चने की दाल है तो आप चने की दाल ले सकते हैं, ना हो तो कोई बात नहीं। गुड़, रोटी और हल्दी, यही तीनों चीज़ें ले लीजिए और किसी गाय को खिलाइए। गाय जब वो रोटी खा रही होती है तब गाय का जो उभरा हुआ ऊंचा वाला हिस्सा होता है उसकी पीठ पर उसे अपने हाथों से सहलाइए। इससे क्या होगा? इससे आपका गुरु मजबूत होता है, आपका शुक्र मजबूत होता है और इससे आपको जीवन में ऊंचाई की प्राप्ति होती है। करियर में सफलता पाना चाहते हैं, जीवन में ऊंचाइयों को छूना चाहते हैं, सफलता की बुलंदियों पर पहुंचना चाहते हैं, तो आपको ये कार्य नियमित तौर पर करना चाहिए। ना सिर्फ गुरुवार को, आप प्रतिदिन कर सकते हैं चाहे तो, नहीं तो गुरुवार और शुक्रवार ये दो दिन तो नियम से गाय को रोटी खिलाइए और गाय की पीठ पर जो ऊंचा हिस्सा होता है उसे अपने हाथ से सहलाइए। इस उपाय को करके देखिए, अगर आपको संतान प्राप्ति की कामना है तो संतान की प्राप्ति भी होती है, मन चाही संतान की प्राप्ति होती है। मतलब अगर आपको पुत्र की कामना है, पुत्री की कामना है, तो मन वांछित संतति की प्राप्ति होती है इस उपाय को करने से। करके देखिए, निश्चित ही आपको लाभ होगा। और हाँ, आज गुरुवार का दिन है तो घर का शुद्धिकरण अत्यंत आवश्यक है। पूर्णिमा तिथि है तो ऐसे में आपको एक पात्र में थोड़ा सा जल लेना है, चाहे तो गंगा जल मिश्रित जल ले सकते हैं या शुद्ध जल ले लीजिए, थोड़ा सा गुलाब जल डाल दीजिए। गुलाब जल ना हो तो कोई बात नहीं, सिर्फ शुद्ध जल ले लीजिए, तुलसी के पत्ते डाल दीजिए, थोड़ी सी हल्दी डाल दीजिए और इसी जल से पूरे घर में छिड़काव कीजिए। घर के हर कोने में इस जल का छिड़काव होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिए। इससे घर से किसी भी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा होती है तो दूर होती है, आर्थिक तंगी दूर होती है, किए कराए तंत्र मंत्र का प्रभाव दूर होता है। ये उपाय आप अपने ऑफिस में, दुकान में, व्यापार स्थल पर भी कर सकते हैं। और हाँ, ये उपाय भी आप हर गुरुवार को कर सकते हैं, चाहे तो प्रतिदिन कर सकते हैं, लेकिन कम से कम गुरुवार के दिन तो जरूर करना चाहिए। और देखिए, आज हनुमान जयंती भी है, तो हनुमान जयंती के दिन अगर आप हनुमान जी की विशेष रूप से आराधना करना चाहते हैं तो घर के आसपास कोई भी मंदिर हो तो वहां चले जाइए। मंदिर नहीं जा सकते हैं, घर में भी आप हनुमान जी की पूजा कर सकते हैं। हनुमान जी की मूर्ति है, फोटो है तो आप उनकी पूजा कर सकते हैं। वो भी ना हो तो रामचरितमानस की किताब रख लीजिए, या फिर आप सुंदरकांड की किताब आपके पास है तो उसे रख सकते हैं। उसी पुस्तक की विधि विधान से पूजा कर लीजिए, समझ लीजिए कि हनुमान जी की पूजा हो गई। और हाँ, हनुमान जी का मन में ध्यान करके लाल पुष्प अर्पित कीजिए और इसके बाद गुड़ का उन्हें भोग अर्पित कीजिए। आप चाहें तो बूंदी के लड्डू का भी भोग अर्पित कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास बूंदी के लड्डू ना हो तो गुड़ का भी भोग लगा सकते हैं और इसे परिवार सहित सभी सदस्य वितरित करके ग्रहण कर सकते हैं। और हाँ, पूर्णिमा तिथि पर विशेष पूजा होती है लक्ष्मी नारायण की, तो लक्ष्मी नारायण की पूजा आप 5 अप्रैल को भी कर सकते हैं, चाहे तो 6 अप्रैल को भी कर सकते हैं। विधि विधान से उनकी पूजा कीजिए, बैठकर भगवान श्री हरि विष्णु के सामने विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कीजिए और कम से कम 16 बार श्री सूक्त का पाठ कीजिए, या फिर आप चाहें तो कनक धारा और श्री सूक्त दोनों को मिलाकर भी पाठ कर सकते हैं। जैसे भी संभव हो आज माँ लक्ष्मी के अधिक से अधिक मंत्रों का जप करने से घर में स्थिर लक्ष्मी का वास होता है। तो आज बहुत शुभ दिन है, पूरा दिन व्यर्थ मत कीजिए। 5 अप्रैल 6 अप्रैल दो दिन आपको प्राप्त हो रहे हैं, पूर्णिमा तिथि का शुभ संयोग है। विधि विधान से लक्ष्मी नारायण की आराधना करके उनसे प्रार्थना कीजिए कि आपके जीवन में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहे। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो से आपको लाभ अवश्य होगा। और हाँ, वैशाख मास की हर रोज की कथा और महात्म्य की वीडियो आपको प्रतिदिन मिलेगी, तो आप लोग चैनल से जुड़े रहिए ताकि वैशाख मास का महात्म्य और कथाएं सुन सकें।
और बिना वैशाख मास का स्नान किए, व्रत किए भी अगर आप इन कथाओं का श्रवण करते हैं तो इतने मात्र से ही आपके जीवन में श्री हरि विष्णु की असीम कृपा बनी रहती है और जिससे कि आपके जीवन की समस्त परेशानियां दूर होती हैं। तो आने वाली वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, ज़रूर प्रतिदिन उसे सुनिएगा। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।